नमस्कार, low cost advance fish farming channel में आपका स्वागत है। मैं विकास, एक एक्स फौजी हूँ, साथ ही साथ मैं एक फिश फार्मर भी हूँ। पिछले चार साल से मैं प्रैक्टिकली fish farming कर रहा हूँ। पिछले ग्यारह साल से fish farming के ऊपर काफ़ी रिसर्च किया, उसके बाद मैं चार साल से कर रहा हूँ। मेरे प्रेजेंटली अभी बीस एकड़ का फार्म है, जो पहले भी मैंने बताया भी है। और मैं अभी प्रेजेंटली कुछ fish farming के ऊपर बेसिक वीडियो दे रहा हूँ, जो मैं अभी एट प्रेजेंट मेरे फार्म पे भी हूँ। ये देखिए मेरा फार्म है, पानी का कलर भी देखना आप, पर्याप्त मात्रा में जितना उनमें फाइटोप्लैंक्टन होना चाहिए उसी हिसाब से कलरिंग है। और पानी के कलरिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है, उसके बेसिक चीज़ मैंने बताया। चलिए वो बाद में फिर एक दिन डिस्कशन करेंगे। अभी मैं मेनली बात करने वाला हूँ जो fish farming के ऊपर बेसिक चीज़ है। बेसिक चीज़ क्यों ज़रूरी है? बेसिक चीज़ इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आप fish farming को अच्छा प्रॉफिट या लॉस आप, आप, आप उसके प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड करता है, वो आप खुद ही कर सकते हो। मतलब मैं बोलूँ या कोई अगर दूसरा कुछ बोले उससे कुछ नहीं होने वाला, करना आपको ही है। इसलिए बेसिक चीज़ आपको जानना जरूरी है। अगर बेसिक चीज़ आप ठीक ढंग से ठीक तरीके से आप समझ पाओगे तो प्रॉफिट कमाना आपके हाथ के ऊपर है। मेरे को भी बहुत आदमी ने बताया सर आप प्रॉफिट लॉस बताओ। प्रॉफिट लॉस मैं बताने वाला कुछ नहीं हूँ, मैं बता भी सकता हूँ, लेकिन उससे आप लोगों को फ़ायदा कुछ नहीं होगा। मेरा ही प्रॉफिट होगा, मेरा ही लॉस होगा। लेकिन मैं अगर तरीका बता सकता हूँ या साइंड विद कारण के साथ क्यों इस चीज़ को करना चाहिए जिससे आप लोगों को प्रॉफिट आप अपना इंक्रीज कर सकते हैं। चलिए इस ये सेपरेट थिंग बात करने जाऊंगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा। मैं मेनली बेसिक चीज़ के ऊपर अभी कुछ दिन से पॉन्ड प्रिपरेशन के ऊपर बात कर रहा था, तो जो फ्राई का ग्रोथ के ऊपर मैं बात करता, पिछले में वीडियो डाला था जो हम लोग फ्राई से fingerling तक कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, उसके लिए तालाब का प्रिपरेशन क्या करना चाहिए, उसके हिसाब से हम तालाब में कितना प्रोडक्शन ले सकते हैं, उसके ऊपर डिस्कशन करने वाला। अभी आज मैं वो डिस्कशन किया था, अभी मैं बात करूंगा आज जो आप अपना पॉन्ड प्रिपरेशन कर लिया, उसके बाद आपने फ्राई डाला तो फ्राई को ग्रो कर, कैसे करोगे और उससे आप नेचुरल सपोर्ट कैसे लोगे और लोग कम कॉस्ट में आप अच्छे से अच्छे प्रोडक्शन कर सकते हो। पहली बात बता तो जो जीरा से fingerling तक बनाने के लिए भी एक तरीका है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो डालूंगा। काफ़ी आदमी को लग रहा होगा मैं अलग अलग तरीके से बताया हूँ, वो प्रॉपर बिजनेस से तरीका है, मतलब एक कॉमर्शियल तरीका। अगर किसी किसी बंदे का पास होगा ऐसे जो इनके पास एक ही तालाब, उनके उसी में कैसे करके सब कुछ कर सकते हो, उसके लिए मैं अलग से वीडियो लाऊंगा। लेकिन अभी जो चीज़ अगर आदमी कमर्शियल करना चाहती है, जिसके पास थोड़ा सा अवेलेबल है दो तीन पॉइंट, वो इस तरीके से करेंगे तो बहुत ही बेहतरीन उसको प्रॉफिट हो सकता है। इवन मतलब जे फिंगर फ्राई से, मतलब जीरा से हम fingerling तक पहुंचाने के लिए हम लोग fingerling तो चलिए वो नॉर्मल उतने बड़ा भी, भी नहीं जा रहा हूँ मैं। आप अगर ए, एक उंगली मतलब ये fingerling अगर बोला जाए तो ये इतने में भी एक fingerling हो जाता है, लेकिन कोई कोई आदमी इतने भी कर लेता है, इतने भी fingerling में काउंट हो जाए तो स्टैंडर्ड fingerling हो गया। तो अगर आप जीरा से इतने साइज तक करना चाहते हो तो एक तालाब में कितना प्रोडक्शन आना चाहिए, उसको क्या फीड खिलाएंगे, उसके ऊपर आई डिस्कशन करने वाला है डिस्कशन करने वाला हूँ। मेनली जब हम तालाब में एक पहले बात आप लोगों को समझ में आना चाहिए, जो फ्राई मतलब छोटे फिश में क्या होता है, छोटे फिश में प्रोटीन रिक्वायरमेंट बड़े फिश से ज़्यादा होता है। वो खाना बहुत ज़्यादा इंटेक करता है तो उतने ज़्यादा वो वेस्टेज भी निकालता है। बस हमारा दिमाग में ये रहना चाहिए, हम तो खाना खिलाएंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन अगर प्रॉपर ग्रोथ लेना है आप लोगों को तो जो वेस्टेज वो निकल रहा है उसको सही ढंग से यूटिलाइज करना है, मतलब उसको सही ढंग से डिकम्पोजिंग आपको करना आना चाहिए। मेन बेसिक चीज़ यही है। फिंगर जो हम छोटे सीड का फार्मिंग करते हैं, बेसिक चीज़ है जो समझ गया और उनको क्या करना चाहिए खुद ही आप लोगों को समझ में आ जाएगा। जो मैं मैं अपना तालाब में कितना प्रोडक्शन ले सकता हूँ या एक मतलब एक टाइम ड्यूरेशन में कितना दिन मुझे लगेगा, जो एक साल में मैं कितने बार तक कर सकता हूँ। जो हम लोग सीड का टोटली जो फार्मिंग करते तो साल में शुरुआत में हम लोग फरवरी मार्च से शुरू कर देते, लगभग जुलाई अगस्त तक तीन फार्मिंग तो आराम से आप ले सकते हो। लेकिन उसको कैसे लेंगे, उसके परि मतलब जो आप मेंटेनेंस करोगे कैसे, उसके लिए मैं जो बोल रहा हूँ आप लोग थोड़ा इसको बारीकी से समझने की कोशिश करना। मैं जो बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, हो सकता है मैं जो बोल रहा हूँ इसमें भी कुछ चीज़ छूट जाएगा तो उनमें कमेंट करके बता देना, मैं क्लियर कर दूंगा आगे। क्योंकि जो भी चीज़ बोलता हूँ मेरे दिमाग में एट प्रेजेंट जो भी आएगा मैं चीज़ बोलूँगा, हो सकता है उसमें भी कुछ छूट भी सकता है, फिर बाद में आए उसको ऐड कर दूंगा। पहली बात, हम लोग नर्सरी पॉन्ड में जो स्पॉन लाते हैं, स्पॉन से उसको हम जीरा वाला थोड़ा स्टेज में लेके जाते हैं आठ या सात से दस दिन तक, दस से उसके बाद हम लोग थोड़ा बड़ा तालाब में डालते हैं। उसको जो नाप होता है लगभग आपको पच्चीस डेसिमल से एक एकड़ तक हम कर सकते हैं। तो उसको हम finger thing finger thing fingerling तक हम लेके जाएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले वाटर प्रिपरेशन में हम लोग तालाब को पर्याप्त मात्रा में जू प्लैंकटन और फाइटोप्लैंकटन क्रिएट करेंगे। उसके भी वीडियो अगर अब मैं अभी नहीं बता रहा हूँ, ये वो अगर उस चीज़ को डिस्कस करूँगा काफ़ी बड़ा हो जाएगा। वो पुराना मैंने वीडियो डाला हूँ, उसको थोड़ा देख लेना। अगर मैं जैसे मैंने उनमें सीड को छोड़ा तो सीड को क्या करेगा, प्राकृतिक रूप में पर्याप्त मात्रा में उसको फाइटोप्लैंकटन जू प्लैंकटन मिल जाएगा। और स्टार्टिंग अवस्था में मछली बहुत स्पीड में ग्रो करता है, मतलब ग्रो करने का स्पीड इतना है, वो शरीर के वजन के हिसाब से उनको लगभग स्टार्टिंग अवस्था में पंद्रह दिन तक आ, उनके वजन का पच्चीस परसेंट तक हमें फीड देना पड़ता है, क्योंकि वो वो भी वो वो फीड हम कितना टाइम पे देंगे, तीन टाइम पे देंगे दिन में। एक हो गया सुबह के टाइम, एक दोपहर के टाइम, शाम के टाइम, क्योंकि वो दिन भर खाता रहता है, खाने के बाद वो खाएगा, खुद को ग्रो भी करेगा और उतने वेस्टेज करेगा। तो वेस्टेज को अच्छे से डिकम्पोजिंग करने के लिए हमारा तालाब में पर्याप्त मात्रा में चूने के बहुत सख्त जरूरत पड़ता है। और दूसरी बात, चूना ऐसे भी जरूरी है मछली के ग्रोथ के लिए, क्योंकि मछली को एक तो चूना आपको तालाब के अंदर एक एंटीबायोटिक मतलब एंटीबायोटिक मतलब एक एंटीबायोटिक भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो, एक डिसइंफेक्टेंट भी बोल सकते हो, बहुत तरीके से वो काम करता है, मतलब जीवाणु को बढ़ने नहीं देता, अच्छे चीज़ को ग्रो करता है। जो हमारा फेकल मैटर मछली वेस्टेज निकालता है, उसके मल मूत्र जो भी है उसको डिकम्पोजिंग करने के लिए उससे बेहतरीन चीज़ कुछ है नहीं। बाजार में तो बहुत सारे चीज़ मिल जाएगा, क्यों हम उसके ऊपर भागेंगे जब हमारे पास नेचुरली चीज़ है। क्योंकि एक किलो अगर मैं चूना तालाब के अंदर दूँ तो लगभग हमें टेन किलो तक वो खाने में कन्वर्ट कर से किसी भी न किसी भी तरीके से देता है। उसके बाद मछली जो फास्टली ग्रो करता है तो उनका हड्डी जो गठन होता है उनके लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपका lime का। तो उनकी में मैं डिस्कशन किया था, उसके साथ साथ और एक डिस्कशन करता हूँ, उसके साथ साथ फास्फोरस का बहुत ज़रूरत है। इसलिए जो भी आप लोग सीड मतलब सीड का जो कल्चर करोगे उसमें फास्फोरस टाइप जो भी ऑर्गेनिक खाद होगा, सॉरी इनऑर्गेनिक खाद को उसके देना बहुत ज़रूरी है। इनऑर्गेनिक खाद में फास्फोरस जो जहाँ से मिलता है, जैसे हो गया एसएसपी हो गया, टीएसपी हो गया, डीएपी हो गया, ये तीन मुख्य हमारे india में यही तीन खाद मिलता है जो हम लोग तालाब में इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसे भी अगर आप पार डेसिमल तीन से पाँच ग्राम तक अगर पर डे आप अगर इस खाद को दे सकते हो तो मछली का बढ़वार दूसरे नॉर्मली जो बढ़वार होता है उससे बहुत अधिक होता है, क्योंकि ये फास्फोरस तभी मछली के शरीर में अच्छे से इंटेक होता है जब हमारा तालाब के अंदर पी.एच सही मात्रा में रहता है, या तालाब के अंदर कैल्शियम का जो आयन है तो कैल्शियम सही मात्रा में होना चाहिए, तो इसको आप दे सकती है। तो अभी आता है फीड के ऊपर। अभी हमें इसको फीड क्या खिलाए, पहले हमने बताया था जो जीरा वाला फार्मिंग में तो हमें वो बाजार से हम तो फीड देते हैं, क्योंकि बाजार वाला फीड में फ़ायदा है, हम सात से दस दिन तक खिलाते हैं, इससे क्या मछली का मोर्टालिटी कम होता है, हमें मैक्सिमम सीड मिल जाता है। अभी हम क्या करेंगे, तालाब के अंदर पूरे भरपूर मात्रा में फाइटोप्लैंक्टन और जू प्लांटन रेज करने के बाद अभी अभी फीड के बात ही आता है। तो फीड में हम क्या करेंगे, जो मतलब जो सीड होता है इनको फर्स्ट में स्टार्टिंग में जो कार्प टाइप का मछली है, कार्प टाइप का मछली के लिए हमें 28 से 30 परसेंट तक हमें आ, प्रोटीन वाला फीड चाहिए। तो उस वो भी उतने प्रोटीन वाला फीड आपको कहाँ से मिलेगा, तो इसके लिए दो तीन उपाय हमारे पास है। सबसे बेहतरीन चीज़ है, इनको अगर हम ग्राउंडनट ऑयल केक के साथ 60 परसेंट ग्राउंडनट ऑयल एक केक है आपके फार्म में। और उसके साथ अगर राइस ब्रैन, अगर राइस ब्रैन नहीं मिलता तो डी ओ आर भी बहुत सस्ते में मिलता है, अभी आठ या नौ रुपये किलो है, उसमें एटीन परसेंट तक प्रोटीन रहता है और आपको बारह परसेंट, आठ से दस परसेंट तक आपको न्यूट्रिशन मिल जाता है। तो ब्रांड इसीलिए बार बार बात करता हूँ ब्रांड की बात, क्योंकि ब्रांड में बहुत सारे न्यूट्रिशन जो मिल जाता है। उसके साथ अगर एडिंग आप एक से दो परसेंट तक आप मिनरल से विटामिन का जो पाउडर आता है उसको अगर ऐड कर देंगे और उसको शरीर के वजन के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट तक, दस से पंद्रह परसेंट तक आप तालाब में डालेंगे तो उसके ग्रोथ और भी अच्छा हो जाएगा। उसके साथ अभी और एक चीज़ है, जो स्टार्टिंग वाला मछली को एमाइनो एसिड प्रोफाइल अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जितना अच्छा एमाइनो एसिड प्रोफाइल हम लोग उसको सही करेंगे जो हमारा प्रोटीन के अंदर पाया जाता है, तो एमाइनो एसिड प्रोफाइल को सही रखने के लिए हम लोग अगर उसके साथ कच्चा डीम अंडे का अगर इस्तेमाल करेंगे टू परसेंट, टू परसेंट मतलब एक नॉर्मली एक अंडे का वजन एवरेजली पचास ग्राम होता है, तो टू परसेंट आपको ऐड करना है। मतलब अगर मैं सौ किलो खाना बनाऊँ तो उसके दो किलो अंडा चाहिए। दो किलो अंडा मतलब लगभग आपको फोर्टी अंडा आ जाएगा। तो फोर्टी अंडा को हम तोड़ के अगर वो खाने के साथ हम मिक्सचर के साथ अच्छे से ऐड करेंगे तो क्या होगा, उसको एनिमल प्रोटीन थोड़ा मिल जाएगा। दूसरी बात, जो हम खाना तैयार कर रहे हैं, खाने में किसी भी चीज़ का थोड़ा बहुत कमी पेशी होगा वो बिल्कुल इक्वल हो जाएगा, मतलब बहुत एक परफेक्ट भोजन मछली के लिए तैयार हो जाएगा। उसको लिक्विड फॉर्म में हम क्या करेंगे, तालाब के चारों साइड में छिड़क देंगे। इससे आप देखेंगे जो मछली का जो बढ़वाड़ है बहुत अच्छी तरीके से आपको मिलेगा। दूसरी बात, अगर आपको ग्राउंड नट केक नहीं है तो आपको अगर ऐसे नॉर्मली हर जगह मस्टर्ड ऑयल केक मिल ही जाएगा। मस्टर्ड ऑयल केक के साथ आप लोगों को मैं सब्स्टिट्यूट बता दो, काफ़ी करना आप लोग है, आप सिर्फ ढूंढना आपके उधर कौन सा चीज़ अवेलेबल है, जो बेहतरीन चीज़ है उसकी भी बोल रहा हूँ, जो उनमें कम ज़्यादा है उसको भी बोल रहा हूँ। मस्टर्ड ऑयल केक आप इस्तेमाल कर सकते हो। मस्टर्ड ऑयल केक में आपको प्रोटीन मिल जाता है, लगभग थर्टी थ्री से थर्टी फोर परसेंट तक प्रोटीन मिलता है। मस्टर्ड ऑयल केक का एक फ़ायदा है, उसमें से थोड़ा सा आपको ऑयल भी मिल जाता है। अगर उसको डीओसी मिलेगा, मतलब अगर डीओसी फॉर्म में मिलेगा तो उनमें तो तेल का नाम मात्र नहीं रहेगा, वो निकाल लेते हैं। अगर नॉर्मली आप लोग जो नॉर्मली जो मिल से हम लोग उसके मस्टर्ड ऑयल केक लेंगे, उसमें क्या होता है, थोड़ा बहुत तेल मिल जाता है, तो तेल का सही हो जाए। हाँ, जो पहले भी मैंने भोजन बताया था उनमें जो ग्राउंडनट केक में अगर आपको उसमें थोड़ा सा तेल भी ऐड करना पड़ेगा, वहाँ एक से दो परसेंट आपको तेल भी ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि जो ग्राउंडनट केक में भी थोड़ा बहुत तेल रह जाता है। अगर नहीं रहता है तो आपको थोड़ा सा अगर पार एक से दो परसेंट आप तेल ऐड करेंगे तो मछली का बढ़वाड़ आपको सही मिलेगा। मतलब उनको आप हम, हमें फार्मिंग करना कितना दिन, तीस से पैंतीस दिन, मैक्सिमम फोर्टी डेज। वो, वो फोर्टी डेज में लगभग इतने एक उंगली के बराबर आपको मछली हो जाएगा और काफ़ी मात्रा में हो जाएगा। वो आपके प्रोडक्शन कितने ले पाएंगे, एक डेसिमल में हम लोग बड़े मछली को लगभग 30 किलो तक ग्रो कर सकते हैं, लेकिन छोटे मछली को 30 किलो तक ग्रो नहीं कर पाएंगे। इसका रीज़न यही है, इनको जो हमारा वाटर वॉल्यूम है उनमें ऑक्सीजन सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है। आप खुद ही सोचिए, एक घर में एक सौ किलो का बड़ा आदमी रख दूं और पूरे दरवाजा बंद कर दूं, वो कितने देर तक जिएगा? अगर उसी में अगर मैं बीस बीस बच्चे को रख दूं पाँच पाँच किलो वजन का, तो कि कौन ज़्यादा ऑक्सीजन इंटेक करेगा? ऑब्वियसली बच्चे ज़्यादा इंटेक करेगा और बच्चे जल्दी मतलब बीमार होना शुरू हो जाएगा बड़े के तुलना में। सेम चीज़ हमारा तालाब के अंदर भी है। अगर तालाब के अंदर जैसे छोटे मछली होगा तो उनके ज़्यादा एक तो फेकल मैटर बहुत ज़्यादा इंटेक करता है। फेकल मैटर जो इंटेक करने के बाद तालाब के अंदर एक एसिड फॉर्म होना शुरू होता है, इसलिए चूना रहेगा तो एसिड फॉर्म को ख़त्म करेगा, तो ऑक्सीजन के लेवल भी कम करेगा। वो कंटिन्यू खाना खाने के लिए उसको खाना को जो हजम करने के लिए ऑक्सीजन बहुत मात्रा में चाहिए, तो वो क्या करेगा, मैक्सिमम मात्रा में ऑक्सीजन इंटेक करेगा पानी से। तो ऑक्सीजन मात्रा इंटेक अगर नहीं हो पाएगा तो वो खाना उसका हजम नहीं होगा और वो उसको बिना डाइजेशन करके वो बाहर निकालेगा, तो आपको तालाब भी गंदा होगा। आप खुद ही पता लगा पाओगे, अगर तालाब के अंदर ऑक्सीजन सही नहीं है तो तालाब बहुत ज़्यादा गैसेस गैस फॉर्म कर जाएगा। तो बच्चे वाला जो सीड हम फार्म करते हैं, गैस भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। तो एक एक चीज़ को डिस्कशन करने करेंगे तो बहुत बड़ा क्लिप हो जाएगा। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ उन छोटे क्लिप में मैक्सिमम चीज़ को कवर करने के लिए। तो आप लोग इन चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। उसके बाद आपको तालाब को क्या करना पड़ा, हर फाइव से सेवन डेज के अंदर सेवन डेज के अंदर आपको नेटिंग करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, तालाब के अंदर जो भी नीचे फेकल मैटर नीचे जम रहा है और जो भी गैसेस वगैरह फॉर्म हो रहा है उसको हम लोग अच्छी तरीके से रिमूव कर पाए। और तालाब के अंदर गुड़ का मतलब जो जगरी, जो गन्ने का गुड़ हो गया, इसका हम इस्तेमाल करेंगे पार डेसिमल 50 से 75 ग्राम पार डेसिमल हम इस्तेमाल करेंगे 15 दिन के लिए। बड़े मछली के लिए हम लोग बड़े तालाब में यही चीज़ को हम लोग एक महीने में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन छोटे मछली के लिए हम इस्तेमाल करेंगे इसको पाँच डे पंद्रह दिन के लिए इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फेकल मैटर इस्तेमाल करता है और बहुत ज़्यादा हमें गैसेस फॉर्म करता है। जैसे जस्ट लाइक एमोनिया हो गया, अभी वेराइटी टाइप का नाइट्रोजन टाइप का गैसेस हो गया, तो ये सारे गैस हमारा तालाब के अंदर मछली को बहुत लॉस पहुंचाता है। ये एट ए टाइम ऐसे कभी आप देख लेंगे जो मछली पूरे तालाब के ऊपर तैरना शुरू हो जाएगा। फिर आप मछली को जैसे नेटिंग करेंगे, नेटिंग करेंगे तो बिल्कुल ही आपको इतना सुस्त पड़ जाएगा, वो पूरे पूरे मछली मर जाएगा। तो इसलिए इस चीज़ को बिल्कुल आप बारीकी से ध्यान में रखना। और जो भोजन मैंने बताया उसको आप इस्तेमाल कर सकते हो। <clears throat> जो ग्राउंडनट केक के साथ आप ड्यू मतलब ब्रांड इस्तेमाल कर सकते हो। ब्रांड क्या क्या करेगा, इसके लिए आपको सब सत्तर परसेंट आपको मस्टर्ड ऑयल केक लगेगा। और अगर ब्रांड नहीं है, ब्रांड थोड़ा अभी काफ़ी कॉस्टली मिल रहा है, पच्चीस से तीस रुपए के लिए किलो, इसलिए ब्रांड को छोड़ दीजिए, आप डी भी आप मंगा लीजिए। डी के साथ मस्टर्ड ऑयल केक को आप seventy percent mustard oil cake और आपको थर्टी परसेंट डी को अच्छे से मिक्स करना, उसके साथ अंडे के जो मैंने बोला कच्चे अंडे और एक से दो परसेंट तक मिनरल्स आप ऐड करके तालाब के अंदर उसके वजन के हिसाब से पंद्रह परसेंट, दस से पंद्रह परसेंट आप भोजन दीजिए। आप खुद ही आपको लग जाएगा उनको इतना भोजन की जरूरत है या नहीं है। तालाब के अंदर अगर आप प्रॉपर तरीके से फाइटोप्लैंक्टन और जू प्लैंकटन रेस कर पाओगे तो इतने भोजन का भी जरूरत नहीं, पाँच से दस परसेंट भोजन इनके शरीर के हिसाब से एनफ है। अभी पाँच डेसिमल में आपको कितना तक आपको जैसे चारा आ जाएगा, जो सीड आ जाएगा, तो आपको हार्वेस्टिंग करना है। इसके लिए आपको पर डेसिमल आप इतना सोच के चलिए मैक्सिमम तक आप 12 किलो 13 14 किलो ले सकते हो। आपको तालाब के अंदर एरिएशन है तो 18 किलो तक आप जा सकते हो पर डेसिमल। लेकिन सबसे बेहतरीन सेफ्टी है मच्छी के लिए अच्छा भी है और ग्रोथ भी आपको मिलेगा। आप इसको 10 किलो तक जाइए पर डेसिमल, 10 किलो तक जैसे ही पहुंच जाता है आप मछली को निकाल लीजिए, उसके साथ साथ और दूसरे तालाब से बिल्कुल जीरा वाला सीड फिर छोड़ दीजिए। तो एक कंटिन्यू साइकिलिंग चलता रहेगा, मतलब एक हमारा सीड हो गया वो निकाल लिया, फिर दूसरा सीड नीचे से बड़ा होना शुरू हो जाएगा। ऐसे आप करेंगे तो मैं, मैं सही बोल रहा हूँ, आप इन प्रैक्टिस को अगर सही ढंग से कर पाओगे तो इनमें जो बड़ा मछली हम लोग ग्रो करते हैं इनसे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट सीड फार्मिंग में होता है, क्योंकि हम बहुत जल्दी इसको आ, पैसे को हम मतलब मतलब कन्वर्ट कर सकते हैं अच्छी तरीके से प्रॉफिट में। तो आशा करता हूँ आप लोगों को इस वीडियो अच्छा लगेगा। मेरे जो जानकारी दिया इनमें भी अगर आप लोगों को फिर भी को मुझे पता है इनमें बहुत सारे चीज़ है, मैं आप लोगों को बता नहीं पाया, इनको कोई थोड़ा थोड़ा चीज़ को डिस्कशन करने जाऊंगा ये काफ़ी लंबा हो जाएगा सर, आप लोग खुद नहीं देख पाओगे, क्योंकि ऐसे ही मेरा वीडियो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि मैं इधर उधर का बात करता हूँ, क्योंकि वो बात ज़रूरी है इसलिए मैं कोशिश करता हूँ। मैं फालतू का चीज़ आप लोगों को लिख के दिखा दूंगा ऐसे होता है ऐसे होता है, बट प्रैक्टिकली ऐसा होता नहीं है। मैं खुद सीड फार्म करता हूँ और बाकी भी वो सीड फार्म फार्मर हैं उनसे मैं कांटेक्ट में रहता हूँ, मैं खुद जाके देखता हूँ, मैं खुद भी किया हूँ। तो इसीलिए जो चीज़ अच्छा है और जो चीज़ आप लोग कर सकते हो साइंटिफिकली मैं बताने की कोशिश करता हूँ, जिसलिए आप लोग इस चीज़ को समझो। इसीलिए मैं यही चीज़ इन्फॉर्मेशन देता हूँ, जिसलिए आप लोग मतलब देखे दूसरे के सुन के नहीं, आप खुद करके उसके ऊपर विश्वास करिए। उनके किसी भी चीज़ को हम कितना कर सकते हैं उसके कोई साइंटिफिक रीज़न होना चाहिए।
तभी हम लोग उसमें सक्सेस कर पाएंगे। समझना बहुत ज़रूरी है। मेरे जो अभी मैं इन्फॉर्मेशन दिया, अगर आप लोग अच्छा लग रहा है तो मेरे चैनल को सर सब्सक्राइब करना। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करके उन सब्सक्राइबर तक भेजिए जिनको अभी fish farming शुरू कर रहे हैं और जिनको बहुत ज़रूरी है fish farming का basic नॉलेज के ऊपर। क्योंकि मैं दूसरे चैनल के जैसा मैं नहीं बोलता, दूसरे चैनल की भी बात नहीं करूँगा। मुझे पता है, मैं भी पहले काफ़ी सारे चैनल देखा करता था, लेकिन उनमें और इन्फॉर्मेशन नहीं मिलता था जो मुझे चाहिए। इसलिए ट्रेनिंग भी बहुत ज़रूरी है। हो सके आप लोग अच्छे से कहीं से ट्रेनिंग लीजिए, तभी जाके मेरे बात को भी आप लोग अच्छा समझ में आएगा। और जो चीज़ समझ में आ रहा है उसको नोट करिए, सुनने से कुछ नहीं होता। आपको एक कान से सुनोगे दूसरे कान में भूल जाओगे। आप अगर नोट पैड में नोट रहेगा तो आप बार बार उसको देखोगे तो आपके दिमाग में वो चीज़ रहेगा। दिमाग में रहना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एट ए टाइम प्रैक्टिस करोगे, दिमाग में रहेगा, तभी आप अच्छे से काम कर पाओगे। क्योंकि अगर मैं सचिन का भी बात करूँ तो वो डेली प्रैक्टिस करता है, तभी जगह अच्छा गेम खेल पाता है। तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। और मेरे चैनल का जो भी मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके सर मुझे भी अप्रिशिएट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। और दूसरी बात, और एक मैंने फेसबुक का एक मेरा चैनल है जो सेम मेरा low cost advance fish farming के नाम पे, वहाँ पर आप लोग ऐड हो सकते हो, एक दूसरे से डिस्कशन कर सकते हो जो fish farming का इम्पोर्टेंट चीज़ के ऊपर। उसमें मैं भी हेल्प करूंगा, मुझे जितना पता है मैं बराबर कोशिश करूंगा। दूसरी बात, अगर आपको मेरे से बात भी करना है, मेरे फ़ोन नंबर काफ़ी सारे कमेंट भी दिया हुआ है, वहाँ से आप लोग फ़ोन करके मेरे को पूछ भी सकते हो कोई भी चीज़ का अगर कोई क्वारी है। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो के लिए इंतज़ार करिए। जय हिंद, नमस्कार।